अस्सलाम वालेकुम graphic design course के lecture 14 में खुश आमदीद। आज की क्लास में हम शेप बिल्डर टूल को देखेंगे। Shape builder tool basically inspired है पाथ फाइंडर के ऑप्शन से, यानी कि हमने सीखा था ये जो पाथ फाइंडर का ऑप्शन था इसके अंदर कुछ ऑपरेशंस थे जो कि हम Merge Unite कर सकते थे, सब्ट्रैक्ट कर सकते थे। इस तरह के कुछ ऑपरेशंस हैं जो कि हम डायरेक्टली शेप बिल्डर टूल की मदद से कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट मैं अपना क्रिएट ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो मुझे यहाँ पर कुछ शेप्स चाहिए। मैं क्या करता हूँ, एक सर्कल बना लेता हूँ और इसके अंदर कलर कर लेता हूँ, लेट से दिस, और इसकी आउटलाइन को ख़त्म कर लेता हूँ, मुझे आउटलाइन नहीं चाहिए। फिर मैं इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ ऑल्ट के साथ ड्रैग, और फिर ये कलर पैनल जो मेरा खुला है यहाँ से इसका कलर चेंज कर लेता हूँ। मज़ीद एक कॉपी मैं ले लेता हूँ लाइक here, और इसका भी। अब मेरे पास तीन सर्कल हैं, तीनों के कलर अलहदा अलहदा हैं। तो रिमेंबर हमने पाथ फाइंडर के अंदर Unite वगैरह का काम किया था, लाइक हम यूँ तीन शेप्स को आपस में Merge कर पा रहे थे, सब्ट्रैक्ट कर पा रहे थे और Divide वगैरह कर पा रहे थे। तो अब ये काम आप डायरेक्टली शेप बिल्डर टूल से कर सकते हैं। शेप बिल्डर टूल के लिए जो शॉर्ट की है वो मैं आपको बता देता हूँ। कीबोर्ड से आपने प्रेस करना है शिफ्ट एम, ठीक है। इस वक्त देखें मेरा सिलेक्शन टूल सेलेक्टेड है यहाँ पर। अब अगर मैं शिफ्ट एम कीबोर्ड कीबोर्ड से प्रेस कर दूंगा तो ये देखें ये मेरा टूल चेंज हो गया। अब मेरे पास जो टूल सेलेक्टेड हुआ है वो है शेप बिल्डर टूल, और आप ये देखें यहाँ दिखा भी रहा है प्रीव्यू में। तो बेसिकली ये किस तरीके से काम करता है, ये Merge भी कर सकता है एक ही टूल, ये सब्ट्रैक्ट भी कर सकता है, ये Divide, Unite, एग्जैक्ट, मतलब जो भी ये सारे पाथफाइंडर के ऑपरेशंस थे ये सब के सब आपको करके देगा एक टूल। करना कैसे, आपने ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करना है जिन ऑब्जेक्ट्स पर आपने वर्किंग करनी है। Path Finder Tool को सेलेक्ट करना है, या तो शिफ्ट एम से कर लें या तो यहाँ पर आकर आई ड्रॉपर के ऊपर से ऊपर वाला है ये, जब आ, माउस इसके ऊपर रखेंगे तो नाम भी बताएगा शेप बिल्डर टूल। अब आप यहाँ पर आएँ और ये देखें, अब ये अलहदा अलहदा जो भी पाथ कटिंग हो रहे थे, आपस में Intersect हो रही थी शेप्स, उन सबको ये देखें अलहदा अलहदा आपको हाईलाइट करके दिखा रहा है जब माउस सिंपली इसके ऊपर लेकर आएंगे। अभी मैंने कोई क्लिक वगैरह नहीं किया है, ठीक है। तो इसके कर्सर के साथ देखें प्लस का साइन बना हुआ आ रहा है, इसका मतलब यानी कि इस वक्त ये जोड़ेगा। जोड़ने का मतलब क्या करेगा, Unite करेगा। तो अगर मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूं, क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। मैं कंट्रोल जेड करता हूं दोबारा से। मुझे जोड़ना है एक से ज़्यादा शेप्स को, यानी कि मैं इस केस में बोलता हूँ ग्रीन और स्काई ब्लू वाली जो है इन दोनों को आपस में जोड़ो। तो मैं यहाँ पर शेप बिल्डर टूल लेकर आऊँगा, माउस का लेफ़्ट बटन क्लिक करूँगा और क्लिक करके रखूँगा और ड्रैग करना शुरू करूँगा, तो एक लकीर सी बनना शुरू हो जाएगी। अब ये लकीर जहाँ जहाँ जिस जिस हिस्से को छुएगी वो वो Unite हो जाएगा। जब मैं क्लिक छोड़ूंगा अपना तो ये देखें अब दोनों के दोनों स्काई ब्लू होगा, यानी कि ये दोनों आपस में एक शेप बन गई। ये देखा आपने। अब मैं मूव कर रहा हूँ तो ये एक शेप है। कंट्रोल जेड से वापस आता हूँ, वापस से शेप बिल्डर टूल सेलेक्ट करता हूँ। अब की बार मैं ग्रीन से मूव करता हूँ स्काई ब्लू में, तो अब भी इसने सेम Merge कर दिया। ठीक है, कंट्रोल जेड करता हूँ। अब अगर मैं चाहता हूँ कि ग्रीन कलर हो जाए जब मैं वो करूँ, Merge करूँ, तो मैं ग्रीन को नीचे लेके जाता हूँ और स्काई ब्लू को ऊपर रख देता हूँ। शिफ्ट एम से मैंने शेप बिल्डर टूल सेलेक्ट किया और यहाँ से ड्रैग कर दिया। ये फॉर, अच्छा, ये डायरेक्टली शेप के कलर पे काम नहीं कर रहा है, ये इस कलर पे काम कर रहा है जो आपका फोरग्राउंड में सेलेक्टेड है। ठीक है, यहाँ से ये मैंने इसको पर्पल कर लिया। तो बेसिकली इसने क्या किया है, Unite कर दिया दो शेप्स को। मैं एक्सट्रैक्ट भी करवा, सब्ट्रैक्ट भी करवा सकता हूँ, यानी इसको अगर मैं चाहता हूँ ये जो इतने सारे हिस्से आ रहे हैं इसके अंदर से मैं ग्रीन वाले को रिमूव करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, कीबोर्ड से ऑल्ट का बटन दबाकर होल्ड कर लूँगा। तो देखें ये जो प्लस का बटन साथ में बना हुआ आ रहा था ये माइनस में चेंज हो चुका है। तो अब अगर मैं माइनस करके इस तरह से ये ड्रैग लकीर से बताऊंगा इसको कि ये एरिया मुझे हटाना है, तो अब ये देखें ये डिलीट कर दिया इसने। अब ना सिर्फ डिलीट किया बल्कि इसकी जो पाथ होगी ना वो शायद इसने यहाँ पर छोड़ी होगी। देखें मैं आउटलाइन मोड में आया कंट्रोल वाई से, तो ये मुझे ऑलरेडी दिखा रहा है कि इसका एक हिस्सा पीछे बना हुआ है। कब नज़र आएगा? जब मैं इनको और इनको हटाऊंगा। देखा आपने, यानी कि बेसिकली उसने मुकम्मल ही तोड़ दिया शेप्स को, और तोड़कर डिलीट नहीं किया, तोड़कर बाकी भी रखा। जैसे मिसाल के तौर पे मैं चाहता हूँ इन दोनों को माइनस कर दूँ, ये देखें ये मैंने इन दोनों को माइनस कर दिया। अब अगर जब मैं मूव करूँगा तो देखें ग्रीन को इसने काटा नहीं है, ग्रीन पूरा पीछे था इसके। इसी तरह ब्लू वाला भी पूरा है, ये वाला भी पूरा है। अब अगर आप मज़ीद काटना चाहेंगे तो बिल्कुल काट सकते हैं, यानी कि अब ये देखें मैं इन दोनों को ये कलर कर देता हूँ, इनको ये Merge आपस में कर देता हूँ। अब इसको मैं वापस से ब्लू कर देता हूँ, लेट से इसको वापस से ग्रीन कर देता हूँ। तो ये देखें अब ये कट गई हैं शेप्स। ठीक है, अब ये मतलब बेसिकली दो को मैंने Merge कर दिया, एक को सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो शेप बिल्डर टूल इस तरीके से काम करता है। मज़ीद कुछ एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। जैसे मिसाल लें, आ, हम कुछ बना लेते हैं, और क्या बनाऊं मैं इस वक्त मुझे आइडिया नहीं आ रहा कि मैं क्या बनाऊं, तो मैं कुछ भी बना लेता हूँ। इसको मैं छोटा कर लेता हूँ यहाँ पर। ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, बेसिकली इसकी कुछ रैंडम कॉपीज़ ले रहा हूँ इसके अराउंड में। चलें, बल्कि इससे मुझे आइडिया आ गया कि हम क्या बना सकते हैं। अभी तो मैं रैंडम बना रहा था, हम एक क्लाउड बनाते हैं। लास्ट टाइम हमने जैसे शेप बिल्डर टूल से Unite करके बनाया था। तो अब बेसिकली ये ग्रीन कलर का होगा, हम इसको चेंज भी कर लेंगे कलर को।
ठीक है, ये एक क्लाउड बना लिया मैंने। अब मुझे इन सबको Merge करना है, तो मैं इन तमाम को सेलेक्ट करूँगा, शेप बिल्डर टूल लूँगा और ऑल्ट का बटन दबाऊँगा। ज़-, दबाने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि मैं Merge कर रहा हूँ। अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा होता तो ऑल्ट का बटन दबाता। तो अभी मैं Merge कर रहा हूँ तो मैं इन सब में अपना कर्सर इस लकीर को घुमा दूँगा बेसिकली, और मैं बोलूँगा सबको सेलेक्ट कर लो, सबको आपस में इस तरीके से Merge कर दो। अब देखें तमाम के तमाम जो हिस्से थे इसके अलग-अलग वो मैंने एक साथ सेलेक्ट करके क्लिक छोड़ दिया। जैसे ही क्लिक छोड़ा तो इसने Merge कर दिया। कुछ कुछ हिस्से इसके बाकी रह गए जो कि जूम करके काम करता तो मैं यकीनन कवर हो जाते, लेकिन उनको आप मज़ीद दोबारा से कर सकते हैं शेप बिल्डर टूल ने। ये देखें, ये, ये इस हिस्से पे, इस हिस्से पे, अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप जूम करके काम करें। मैं इसको जूम करता हूँ, दोबारा से शेप बिल्डर टूल लेता हूँ और फिर वर्क करूँगा। ठीक है, अब हो गया। तो जो छोटे हिस्से छोड़ देता है उनको हमने बेसिकली जूम करके कवर करना है। तो अब ये हमारा क्लाउड बन चुका है, इसका कलर चेंज कर लेते हैं। ठीक है, अब ये मैंने इस तरह की शेप्स का बनाया है, आप मज़ीद दूसरी तरह की शेप्स का बना सकते हैं। अपना पज़ल पीस बना के देखते हैं। ये मैंने एक बॉक्स बनाया, अब मैं एक सर्कल बना रहा हूँ, ये वाला। ठीक है, और अब मैं इसकी कॉपी ले रहा हूँ ऊपर की तरफ, लेकिन अब ये अलग-अलग हैं। मैं इनका कलर चेंज करता हूँ ताकि ये अलग-अलग नज़र भी आएँ कि ये अलग-अलग हैं। ठीक है, ये अलग-अलग हैं। अब मैंने शेप बिल्डर टूल लिया और अब मैं क्या करता हूँ, बल्कि इसकी एक मैं कॉपी भी ले लेता हूँ यहाँ पर, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब इन तीनों को मुझे Merge करना है, तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों को इसके अंदर ला के Merge कर दूंगा। तो ये आपस में Merge हो गया, अब ये आपस में Merge हो गया। अब अगर मुझे काटना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो अब इस चीज़ को समझी, समझिएगा आप। मैं इसका कलर चेंज करता हूँ पहले। अब देखें ये एक सर्कल है और ये पूरा एक पीस बन चुका है हमारा। अब अगर मैं काटूंगा ना ऑल्ट की मदद से सिर्फ ये बाहर वाला, तो ये देखें बाहर वाला कट गया, अंदर वाला बाकी है। क्यों? क्योंकि ये जो पाथ है, ये जो लाइन आ रही है, Intersect हो रहा है, इसकी वजह से ये दो अलग-अलग शेप्स मान रहा है इनको। तो अगर मुझे पूरा का पूरा काटना है तो मैं ऑल्ट दबाऊंगा, होल्ड करूंगा और बाहर से इसे लेकर आऊँगा और यहाँ अंदर तक। तो अब ये देखें ये इसने पूरी उस शेप को कट कर दिया है। तो अब मेरा वो जो पज़ल पीस था वो बन चुका है। तो, अ, मज़ीद कुछ शेप्स बनाते हैं हम। हमने, अ, जो अपनी क्लास के अंदर देखी थी कुछ शेप्स, उनको रिपीट कर लेते हैं हम। अ, बोर्ड बनाई थी हमने, लेकिन बोर्ड के अंदर I guess इतना शेप बिल्डर का वर्क नहीं होगा, अ, या हो भी सकता है। चांद बना के देखते हैं। ये दोनों को मैंने पकड़ा, पहले एक का कलर चेंज कर लेता हूँ।
दोनों को सेलेक्ट किया और शेप बिल्डर टूल से इसको भी माइनस कर दिया, इसको भी माइनस कर दिया, तो ये मेरा एक सिंपल सा चांद बन गया। ठीक है, मज़ीद अगर मैं कुछ बनाना चाहूँ, जैसे मिसाल के तौर पर मैं एक बॉक्स बनाता हूँ और इस बॉक्स में एक सर्कल बनाता हूँ बड़ा सा, और इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि अलग नज़र आए। अब मैं इनको क्या करता हूँ, माइनस कर लेता हूँ इस तरीके से। तो अब ये देखें, ये अलग से एक पीस बन चुका है जिसके अंदर से वो कट चुका है। अगर इसी तरह मज़ीद मुझे कुछ बनाना हो तो लोगोज़ जो बनते हैं, बेसिकली लोगो हमारे इस तरह से बन सकते हैं। ठीक है, मैं एक सर्कल बनाता हूँ ये वाला, फिर मैं इसकी कॉपी लेके इसको बड़ा कर लेता हूँ और इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, और इन दोनों को सेंटर अलाइन करके ये जो पर्पल वाला है इसको पीछे भेज देता हूँ कंट्रोल ब्रैकेट से। तो अब देखें पर्पल वाला पीछे चला गया, ग्रीन वाला आगे आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, इस ग्रीन वाले को इस पर्पल वाले में से माइनस कर देता हूँ। तो अब ये देखें, ये स्ट्रोक हमारा आउटलाइन सर्कल बन चुका है। ठीक है, इसी तरह आप चाहें तो आ, ये बनाएं, मैं इसका कलर चेंज करता हूँ और एक सर्कल, सॉरी एक आपने बनाना है रेक्टेंगल टाइप का और लाइक दिस, इसका मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ये। अब मैं क्या करता हूँ, इसको कोने पे रख के इसकी एक कॉपी लेता हूँ इस तरीके से, थोड़ा फासले से ले लेता हूँ लाइक दिस। कंट्रोल डी से रिपीट करता हूँ अपना एक्शन, तो ये मज़ीद उसकी कॉपीज़ लेता जाएगा। ठीक है, अब इन तमाम को मैं सेलेक्ट करूँगा और क्या करूँगा, ये ग्रीन वाले जो हैं इनको माइनस कर सकता हूँ, या तो ये डार्क वाले जो हैं इनको मैं माइनस कर सकता हूँ, जो भी बेसिकली आप करना चाहें। मैं मज़ीद इसके अंदर कुछ करता हूँ, वो ये कि इन तमाम ग्रीन वालों को मैं सेलेक्ट करता हूँ। ठीक है, एक एक करके कर रहा हूँ अभी मैं, क्विक वे भी है इसका, इनकी कॉपी ली और इसको इस तरह भी कर दिया और अब इसके ऊपर रख दिया मैंने। तो अब ये जाली टाइप की एक बेसिकली बन गई है। अब मैं क्या करता हूँ, इन तमाम को सेलेक्ट करता हूँ, जूम करता हूँ, शिफ्ट एम यानी कि अपना जो मेरा शेप बिल्डर टूल था, ऑल्ट के बटन के साथ ये लाइट ग्रीन वाले जो हैं इन पर मैं क्लिक करता चला जाता हूँ। ठीक है, एक एक करके कर रहा हूँ। अब आप चाहें तो डायरेक्ट इस तरह भी कर सकते हैं, कंट्रोल जेड किया मैंने, ये देखें, ये जितनों पे मैं इसको लकीर को ड्रॉ करता जाऊंगा उतनों को एक साथ काट देगा। ठीक है, अगर मुझे इस तरीके से काटना है, ये तीन काटे मैंने, ये तीन काटे मैंने और ये तीन काट लिए, कंट्रोल जेड कहते हैं, तीन नहीं कटे।
ठीक है। अब अगर मुझे ये वाले तीन काटना है, फिर ये वाले तीन काटना है और उसके बाद ये वाले तीन काटना है, तो ये अलग से एक बन गया। फिर आप जिस तरह भी मतलब इसको चाहें काटें, या अगर आपको Merge करना है तो बेसिकली आप इस तरीके से Merge भी कर सकते हैं। ठीक है, अब इसका कलर आप चेंज कर लें जो भी करना चाहें। आ, मैं मज़ीद कुछ शेप्स को Merge करता हूँ, रैंडमली कर रहा हूँ अब की बार में। यहाँ से कलर चेंज भी कर सकते हैं, यानी कि आप यहाँ से पिंक कलर ले लें। अब जो जिसको Merge करेंगे तो वो पिंक हो जाएगा। ठीक है, और जब आपका मुकम्मल हो जाए तो आपने वापस से अपना सिलेक्शन टूल सेलेक्ट कर लेना है, और जब आप मूव करेंगे तो ये उसी तरह से कटे हुए अलग-अलग इस्तेमाल होंगे, यानी कि अलग-अलग मूव होंगे। ठीक है, कंट्रोल वाई दबा के आउटलाइन मोड में आता हूँ तो ये देखें ये इसका आउटलाइन मोड है। कंट्रोल वाई से वापस प्रीव्यू मोड में आता हूँ तो ये हमारी एक शेप बन चुकी है। तो आप इसको ख़ुद से एक्सप्लोर कीजिएगा शेप बिल्डर टूल को, और गूगल कीजिएगा कि कौन-कौन सी ऐसी शेप्स हैं जो आप शेप बिल्डर टूल की मदद से बना सकते हैं। बहुत सारी हैं, जैसे ये फ़ोन के आइकन्स जो आपने अभी बनाए थे और ये छोटे-छोटे आइकन्स जो आपने बनाए थे, ये सब आप शेप बिल्डर टूल की मदद से मुझे बनाकर सबमिट करवा सकते हैं। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।